Hello everyone, welcome to class and welcome to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है stress management techniques self management skill के अंडर। इससे पहले हम सेल्फ Stress Management पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने देखा था कि स्ट्रेस क्या होता है और Stress Management क्यों ज़रूरी है। तो वो कौन से Techniques हैं जिसकी हेल्प से हम स्ट्रेस को मैनेज करते हैं, क्योंकि स्ट्रेस की वजह से हमारी सोशल लाइफ, हमारी पर्सनल लाइफ और हमारी प्रोफेशनल लाइफ पर फ़र्क पड़ता है। उसका इफ़ेक्ट हमारी लाइफ पर पड़ता है, हमारे काम पर पड़ता है। तो स्ट्रेस को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। तो वो कौन से Techniques हैं जिसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, स्ट्रेस को मैनेज करते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। Stress Management Techniques में सबसे पहले हमारा जो Techniques है वो है टाइम मैनेजमेंट, दूसरा है फिजिकल एक्सरसाइज, तीसरा है पॉजिटिविटी, फोर्थ है इंजॉइंग, फिफ्थ पांचवा है going vacations with family and friends, और सिक्स्थ छठवां जो है वो है टेकिंग नेचर वॉक्स। तो एक एक करके इनको देखते हैं। चलिए, सबसे पहला है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट, समय को बिल्कुल अच्छे से यूज़ करना। अगर हमारा टाइम मैनेज है, हमारे हर काम का टाइम फिक्स है और हमने एक टाइम टेबल बनाया हुआ है, तो उसका ये बेनिफिट होगा कि हर काम एक प्रॉपर टाइम बाउंड के अंदर ख़त्म हो जाएगा, जिससे हमें जब काम टाइमली ख़त्म होगा तो हमें काम का प्रेशर नहीं रहेगा, काम का प्रेशर नहीं रहेगा तो हमें स्ट्रेस भी कम होगा। जैसे यहाँ बताया गया है, proper time management is one of the most effective stress relieving techniques. If all work done timely we can take care of our health. Time management की वजह से सारे काम इफ़ेक्टिव तरीके से ख़त्म हो जाएंगे और ये मोस्ट इफ़ेक्टिव Techniques है किसको, इफ़ेक्टिव स्ट्रेस को कम करने का। जब सारे काम टाइमली ख़त्म हो जाएंगे तो हम अपनी सेहत का भी ध्यान रख सकते हैं। हमारी अच्छी सेहत होगी तो हम अच्छे से काम कर पाएंगे। तो इसमें Stress Management Techniques के अंदर जो टाइम मैनेजमेंट में आता है, इसका बेनिफिट ये रहता है कि हम प्रॉपर, हम प्रॉपर डाइट ले सकते हैं, रेस्ट ले सकते हैं और सो सकते हैं, क्योंकि अच्छी नींद का होना भी बहुत ज़रूरी है। सेकंड है हमारे पास physical exercise. Stress is generally lower in people who maintain a healthy routine. Stress ज़्यादा काम करने से, जिसका बहुत ज़्यादा क्या रहेगा कि ज़्यादा वर्कलोड होने से हम ज़्यादा फटीग, जैसे शरीर में ज़्यादा एग्रेशन हो जाता है, हम ज़्यादा थक जाते हैं, हम ज़्यादा स्ट्रेस फील करते हैं। तो इस चीज़ के लिए हमें फिज़िकल एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। जैसे इसमें हम योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, डीप ब्रीथिंग कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि प्रॉपर ब्लड सर्कुलेशन, जो प्रॉपर खून है वो पूरे शरीर में क्या होगा, सर्कुलेट होगा, जिससे हम रिलैक्स फील करेगी हमारी body. Even taking a walk और playing sports will help you get a lot of fresh oxygen which will help you become a more active. जब शरीर में अच्छी तरीके से ऑक्सीजन जाएगा, ब्लड सर्कुलेट होगा, तो हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा और हम अच्छे से काम कर पाएंगे। इसके लिए हम योगा कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं, या हम कोई स्पोर्ट्स खेल सकते हैं, जिससे फ्रेश एयर, जो फ्रेश हवा है वो हमारे शरीर के अंदर जाएगी। इसमें रहता है जैसे हम रनिंग कर सकते हैं, स्किपिंग कर सकते हैं, या फिर मेडिटेशन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है positivity. Positivity, focusing on negative aspect of life will add more stress. Instead learn to look at the good things and stay positive. हमेशा सकारात्मक हमें रहना चाहिए। उन चीज़ों पर फोकस नहीं करना चाहिए जो नेगेटिव हैं। उससे क्या होगा, नेगेटिविटी से हम ज़्यादा स्ट्रेस फील करेंगे। जबकि अगर हम पॉजिटिव थिंग पर फोकस करेंगे तो हम अच्छी चीज़ों पर फोकस करेंगे तो हम पॉजिटिव रहेंगे। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम कोई स्टूडेंट है वो अगली क्लास में चला जाता है, अगर किसी कारणों से उसके मार्क्स अच्छे नहीं आ पाए या अच्छी पोजीशन नहीं ले पाया है, तो वो उसको ना सोच के जो अगली क्लास है उसमें अच्छी तैयारी कर सकता है, पॉजिटिव रह सकता है कि मेरे पास टाइम है, मैं इस साल और अच्छे से काम कर सकता हूँ। पॉजिटिव रहने के लिए हमें अपने सराउंडिंग में हमेशा अच्छे लोगों का साथ करना चाहिए, अच्छे फ्रेंड्स का साथ करना चाहिए। जैसे यहाँ दिया गया है, रीड गुड बुक्स, हमें अच्छी किताबें पढ़नी चाहिए जो हमें पॉजिटिव रखती हैं। सराउंडिंग योरसेल्फ, अपने आप को अच्छे दोस्तों और लोगों के साथ रखना चाहिए, अपनी दोस्ती अच्छे लोगों और अच्छे, अ, लोगों के सराउंडिंग में रहना चाहिए। गलत सोसाइटी नहीं करनी चाहिए या नेगेटिव लोगों के से दूर रहना चाहिए। नेक्स्ट है enjoying. Recreational activities like watching good movies, attending concerts, playing games involving adventure sports, singing, dancing or even sketching can help individuals transcend to happier mental state and help manage stress. हमें हर तरीके से अपने को इंजॉयबल रखना चाहिए। जैसे हम कोई अच्छी मूवी देख सकते हैं जो हमें पसंद है, हम कोई इंडोर गेम खेल सकते हैं, फैमिली के साथ खेल सकते हैं, किसी एडवेंचर स्पोर्ट्स पे जा सकते हैं, जैसे रॉक क्लाइंबिंग हो गई, रिवर राफ्टिंग हो गई, या हम कोई ट्रैक पे जा रहे हैं। सिंगिंग कर सकते हैं आप, डांसिंग कर सकते हैं, और आप क्या कर सकते हैं, स्केचिंग भी कर सकते हैं, जो हमें क्या करेगा, हमें खुश रखेगा मेंटली, जिससे हम क्या करेंगे, स्ट्रेस फ्री रहेंगे, हम स्ट्रेस को मैनेज करेंगे। कहने का ये मतलब है, आपकी कोई भी हॉबी है, आपकी किसी भी तरह की हॉबीज़ हो सकती है वो, वो सिंगिंग हो सकती है, डांसिंग हो सकती है, कुकिंग हो सकती है। अपनी हॉबीज़ को हमेशा एक्टिव रखें, हाँ, समय समय पर अपनी हॉबीज़ को पूरा करते रहें, जिससे आप क्या करें, इंजॉय करें और स्ट्रेस फ्री रहें। नेक्स्ट है going vacations with family and friends. Vacations provide an opportunity to taking a holiday from our routine and appreciate different facets of life. Vacations can be taken up to friends and relative place as well as to far-flung attractive location. Vacationing help in de-stressing individuals. ये कहता है कि वेकेशंस हमें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ टाइम टाइम पे करना बहुत ज़रूरी है। इसका क्या रहता है कि कुछ कुछ लाइफ के कुछ पहलू हमें जानने बहुत ज़रूरी हैं। कुछ अट्रैक्टिव प्लेस पर जाना चाहिए हमें, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ बीच में गैप लेना चाहिए अपने काम से, अपने टाइम फैमिली के साथ भी बिताना चाहिए। इसका ये बेनिफिट होगा कि हम एक तो उनको पूरा टाइम दे पाएंगे, दूसरा हम खुद भी स्ट्रेस फ्री रह पाएंगे। नेक्स्ट है taking nature walks. Taking nature walks in a pristine environment of a national park or a sanctuary or a trail in countryside village bring us a calmness by allowing our stimulated minds a chance to relax and help us relax. हमें क्या करना चाहिए पॉजिटिव रहने के लिए? हाँ, नेचर वॉक करना चाहिए। हमें कहीं घूमने जाना चाहिए, जैसे किसी नेशनल पार्क पे जाना चाहिए, नेशनल पार्क पे जा सकते हैं, किसी हम सेंचुरी पर जा सकते हैं, किसी गांव के किसी पीसफुल जगह में जा सकते हैं, जिससे क्या होगा कि जो हम दिमाग में जो प्रेशर है या अशांत मन है वो क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा। तो ये थे Stress Management के Techniques जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, जिनको यूज़ करके हम स्ट्रेस फ्री रह सकते हैं।